वैसे जब भी कभी इंडिया के इंटरनेशनल अचीवमेंट्स वाले मोमेंट्स आते हैं, तब एक अलग ही लेवल की खुशी मिलती है। फिर चाहे वो स्पोर्ट्स की बात हो, बिजनेस की बात हो, पॉलिटिक्स की बात हो, टेक्नोलॉजी या फिर इवन एंटरटेनमेंट की बात हो। और सबसे पहले इन अचीवमेंट्स के साथ इंडिया का नाम लिखा हुआ आता है। पर शाम होते होते वो कंट्री से स्टेट का हो जाता है, स्टेट से किसी प्रांत विशेष का और फिर किसी लैंग्वेज विशेष का होकर रह जाता है। और जिन मोमेंट्स को हमें सेलिब्रेट करना चाहिए एज एन इंडियन, वहां हम इस मुद्दे पर उलझे हुए रहते हैं कि किसने RRR को bollywood का फिल्म बोल दिया। अब देखो भाई, इस बात से तो एग्री मैं भी करता हूं कि एक पैन इंडिया फिल्म को किसी एक इंडस्ट्री से जोड़ देना कंप्लीटली गलत है। So instead of Bollywood, Indian cinema या इंडियन फिल्म इंडस्ट्री बोलना ज्यादा अच्छा फील देता। पर ये नाम भी तो हमने खुद ही पॉपुलर करवाया और हॉलीवुड के बाद bollywood ही सबसे ज्यादा पॉपुलर नेम बन गया, और वो भी इतना पॉपुलर कि अंग्रेजों ने भी इसे ऑक्सफोर्ड डिक्शनरी में ऑफिशियली इंक्लूड कर लिया। हालांकि जब यह हुआ तब मिस्टर amitabh bachchan ने इसका विरोध किया था और बोला था कि इस तरह से तो indiancinema कभी ग्रो ही नहीं कर पाएगा। और ये बात उन्होंने 2003 या 4 में कही थी, जब एक्चुअली क्षेत्रीय फिल्मों का उतना बोलबाला नहीं था। पर ऐसा नहीं है कि आज उनके बोल बदल गए हैं, वो आज भी बोलते हैं कि मुझे bollywood शब्द यूज करना किसी इंसल्ट से कम नहीं लगता। पर ये कभी चेंज नहीं हुआ, उल्टे समय के साथ साथ इंडिया में ऐसे वुड्स बढ़ते ही गए। आज के समय में इंडिया में ऑफिशियली 16 वुड्स हैं। यकीन नहीं आता तो आप एक बार indiancinema इंडस्ट्री की लिस्ट देख लें, सबको वुड्स के आगे डॉली, मॉली, जॉली, भौजी और भी न जाने क्या क्या लगाना है। पर चलो ठीक है, अपनी खुशी के लिए ये सब कर लिए, इंडिया में ही अपनी एक अलग पहचान बनाने के लिए ऐसा कर लिया, कोई बात नहीं। पर उसके बाद फिर ये तो उम्मीद मत रखो कि सात समुंदर पार वाला आदमी भी इन सारे नाम को याद रखे, और वो भी तब जब हम खुद दुनिया के सारे गोरों की फिल्मों को हॉलीवुड की फिल्म घोषित कर देते हैं। सोचो जरा उस ऑस्ट्रेलियन फिल्म मेकर को कैसा फील हुआ होगा जिसने अपग्रेड नाम की फिल्म बनाई थी और कुछ लोगों ने उसे हॉलीवुड की फिल्म घोषित कर दी थी। सेम वैसा ही स्पेनिश, ब्रिटिश और दूसरे यूरोपियन और अमेरिकन कंट्रीज के साथ होता है। वो सब बाय डिफॉल्ट हॉलीवुड के ही प्रोडक्ट बन जाते हैं। बस ऐसे ही कुछ होता है कि जब कोई इंडियन फिल्म बाहर जाती है तो वहां के लोग इतने सारे वुड्स को याद रखने के बजाय वो बस वही नाम लेते हैं जो उनके दिमाग में सबसे पहले आता है। खैर उन्हें डिफरेंसेस समझ में नहीं आता, पर हमें तो आता है ना। सो वी एज इंडियन इतना बटे बटे रहने के बजाय लेट्स सेलिब्रेट दिस मोमेंट यार। हाँ ये अलग बात है कि कुछ हैवानियत भरी आंखों वाले यूट्यूबर्स इस ब्यूटीफुल मोमेंट में भी जहर घोलने की भरपूर कोशिश कर रहे हैं, लोगों को बांटने की कोशिश कर रहे हैं। पर थैंक गॉड इसके मेकर्स इसे खुद इंडियन फिल्म इंडस्ट्री और इंडिया को डेडिकेट कर रहे हैं, ना कि किसी प्रांत या किसी वुड को। तो इन मुद्दों को बेवजह तुल देने का कोई सेंस नहीं है। वैसे इतनी खींचतान केवल RRR के नाम से ही चालू है, पर theelephantwhisperer नाम की एक डॉक्यूमेंट्री के नाम भी ये अचीवमेंट है, पर वो इन सारे झमेलों से दूर अपना मोमेंट एंजॉय कर रहा है। एनीवेज फिलहाल तो दोनों को हमारी ओर से बिग कॉन्ग्रेचुलेशंस। उम्मीद है आने वाले समय में हमें ऐसे ही अचीवमेंट्स और भी देखने मिले। वैसे आप भी अपने विचार कमेंट बॉक्स पर दे सकते हैं। तो मिलते हैं दोस्तों अगले वीडियो में, तब तक के लिए tata, bye bye and take care.